Capital smart city के अपडेटेड मैप्स में से गूगल अर्थ पे हम डिस्कस करेंगे ओवरसीज सेंट्रल सेक्टर सी को कि सेक्टर सी में कौन से प्लॉट्स ऐसे हैं जो डेवलप्ड हैं, कौन से ऐसे प्लॉट हैं जो नॉन डेवलप्ड हैं, या जैसे प्लॉट्स हम डेवलप्ड और नॉन डेवलप्ड का गलत वर्ड यूज़ करें, बट एक्चुअली कौन से प्लॉट्स ऐसे हैं जिनकी ब्राउनिंग हो चुकी है और कौन से प्लॉट्स ऐसे हैं जिनकी अभी तक ब्राउनिंग नहीं हुई। नंबर वन। नंबर टू, कि आपका एक्सेस का डिस्टेंस, यानी कि आपने अगर एक्सेस लेनी है मेन 400 फीट रोड और इंटरचेंज से, उसका डिस्टेंस, जामिया मॉस्क का डिस्टेंस एंड ओवरऑल तमाम चीज़ों को इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले कि इसमें कौन से प्लॉट लोकेटेड हैं, तो इसमें जो आपको मैक्सिमम प्लॉट नजर आएंगे, बल्कि इनफैक्ट सारे के सारे प्लॉट्स आपको एक कनाल के प्लॉट्स नजर आएंगे, पचास बाई नब्बे के प्लॉट। और इसमें से मेजोरिटी इन्वेंट्री सोसाइटी ने अपने पास होल्ड की हुई है, जो लेटेस्ट स्टेज पे मे बी विलास के लिए या वैसे सेलिंग के लिए यूज़ हो ऑन the latest stage. अभी फॉर the time being इस इन्वेंट्री के बारे में कोई अपडेट नहीं है। और इसके बाद जो बाकी मेन रोड्स हैं वहाँ पर चार मरला आठ मरला की कटिंग्स और इस तरह साढ़े तीन सौ फुट रोड है। लोकेशन वाइज ये ब्लॉक बहुत ज़्यादा प्राइम है, यानी कि बहुत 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 प्राइम है, क्योंकि आपको चार साइड में से दो साइड पे आपको सबसे बड़े बुलेवर्ड्स मिलते हैं, तो उस लिहाज से इसकी प्रॉक्सिमिटी अब बहुत एडवांटेज है जिन मेंबर्स के यहाँ प्लॉट हैं। बट हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में डेवलपमेंट और इसकी चार साइड पे कौन सी चीज़ें लोकेटेड हैं। सबसे पहले हम डिस्कस, बल्कि in fact going in detail सबसे पहले देख लेते हैं हम इंटरचेंज से डिस्टेंस का। तो सबसे पहले इसी चीज़ को मार्क कर लेते हैं कि आपका इंटरचेंज से डिस्टेंस कितना बनता है। ये मैं जो आपको मैप्स नीचे शो करूँगा गूगल अर्थ के, ये तमाम के तमाम मैप्स आप अगर आप गूगल अर्थ पे सेल्फ घर बैठ के टैली करना चाहें तो बड़ा इजीली टैली कर सकते हैं, क्योंकि सारे के सारे मैप्स गूगल अर्थ पे आज की डेट में आपको अपडेटेड मिलते हैं। तो इंटरचेंज से जो डिस्टेंस बनता है इसका, that is one point six seven kilometre. मैं स्टार्टिंग पॉइंट जो है ना ब्लॉक का, उस पर डिस्टेंस डिस्कस कर रहा हूँ। अब देखिए चार सौ फीट रोड जो एग्जैक्ट इसी पॉइंट पर आके ना, अब आगे इससे आगे सेक्टर सी से आगे जो आपकी मेन बुलेवर्ड है वहाँ तक नहीं है, लेकिन एक्सेस पॉइंट तक जहाँ से सेक्टर सी में आप एंटर हो सकते हैं वहाँ तक आपको 400 फीट रोड बड़ा क्लियर नजर आता है। यानी कि एक्सेस पॉइंट तक जहाँ पे एक्सेस होनी है वहाँ तक आपको प्रॉपरली क्लियर कट रोड है। उस नीचे इनफैक्ट कुछ पार्ट में ये कारपेटिंग और ब्लैक टॉप भी नजर आता है और पीछे भी यहाँ कुछ पार्ट में आपको कारपेटिंग और ब्लैक टॉप नजर आता है। इन एनी केस ये तो हो गया ओवरऑल इसका distance from the main M two interchange one point six zero kilometre. Time में बात करें तो हार्डली आपको यहाँ पे एक मिनट का डिस्टेंस है चार सौ फीट रोड के थ्रू अगर आप जाते हैं इंटरचेंज पर, अगर इंटरचेंज से एक्सेस लेते हैं तो ये तो होगी पहली बात कि इसका इंटरचेंज डिस्टेंस। दूसरा इसका डिस्टेंस रिंग रोड वाली साइड से बनता है, but I think don't think so कि कोई इंडिविजुअल वो चाहेगा कि वो यूज़ करे जब आपके पास इतना अच्छा एक्सेस मौजूद हो। तो ये आपकी, सॉरी मैंने गलत मेजर कर दिया, मैंने उसको मैं दोबारा मेजर कर देता हूँ। चार सौ फीट रोड से डिस्टेंस one point six zero kilometre नहीं बनता, बल्कि इनफैक्ट ज़्यादा बनता है यहाँ तक। मैंने बीच में एक पॉइंट था वो मिस कर दिया था, मैं ये थ्री हंड्रेड फिफ्टी रोड को इंटरचेंज समझ लिया था। इन एनी केस ये आपका डिस्टेंस बनता है मेन फोर हंड्रेड फीट रोड से, ये आपका रूट बनता है और रूट के आप देखें तो three point nine three kilometre का डिस्टेंस बनता है आपका main M two motorway interchange से डिस्टेंस सेक्टर सी का। अगर आप आर वन रोड यूज़ करते हैं तो आर वन रोड के थ्रू अगर आप आते हैं सेक्टर सी में तो आपको जो डिस्टेंस मिलता है वो आपका कट हो जाता है यहाँ से Three point six nine kilometre वैसे बनता है और सेक्टर सी में यहाँ तक आने के लिए आपको अंदर से आना पड़ेगा around four point one six kilometre. I think कोई बंदा ये प्रेफर नहीं करेगा आर वन रोड, हर बंदे के लिए एक्सेस आसान है इससे चार सौ फीट रोड से, तो वही एक्सेस पॉइंट यूज़ होगा। ये तो क्या पहला पॉइंट कि इंटरचेंज से डिस्टेंस तकरीबन साढ़े तीन किलोमीटर अप्रॉक्सीमेट एवरेज डिस्टेंस लगाते हैं। अगर हम मस्जिद से डिस्टेंस की बात करें जो जामिया मॉस्क है, तो वहाँ से डिस्टेंस भी हम मेजर कर लेते हैं। ये जामिया मॉस्क का पॉइंट है और ये सेक्टर सी का स्टार्टिंग पॉइंट है, तो हार्डली आपका डिस्टेंस जो है वो तकरीबन एक किलोमीटर का डिस्टेंस, तो ये बहुत बड़ा एडवांटेज है। हेल्थ केयर डिस्ट्रिक्ट बिल्कुल साथ है, तो आपको वहाँ से वॉकिंग डिस्टेंस पे हेल्थ केयर और यूनिवर्सिटी जो यूनिवर्सिटी जो है वो भी नियर बाय प्रॉक्सिमिटी में आती है। ये तो गई इसकी डिस्टेंस की बात, लोकेशन की बात, चार साइड्स की बात कर लेते हैं। नॉर्थ साइड पे बात करें, ऊपर वाली साइड पे तो सेक्टर ई बनता है, सात मरला की कटिंग्स। ईस्ट साइड पे 400 फुट रोड, और इसकी बात करें वेस्ट साइड पे तो वेस्ट साइड पे वो linear park plus market, mosque, junior college, mini market, सब कुछ ये बनता है। जूनियर स्कूल देख लें, मॉस्क का प्लॉट, मिनी मार्केट एंड ये चीज़ें इस तरह बनती हैं। एंड इस तरफ जाके देखें, अगर आप देखते हैं साउथ साइड पे तो आपको साढ़े तीन सौ फुट का मेन बुलेवर्ड भी मिलता है, प्लस यहाँ पे एक ग्राउंड की फैसिलिटी भी मौजूद है, क्रिकेट ग्राउंड हो या फुटबॉल ग्राउंड, लेटेस्ट स्टेज पे बनेगा जो बनेगा, let's see उसमें क्या बनता है। अब बात करते हैं जी इसमें प्लॉट की कटिंग के लिहाज से। सेक्टर सी में पहले मेजर करते हैं हम स्ट्रीट नंबर वन, ये तो सारी के सारी जो स्ट्रीट नंबर वन है इसे कमर्शियल की रिजर्व है। लेन वन के देखें, लेन सिक्स और लेन फाइव, लेन सिक्स और लेन फाइव पे देखें तो यहाँ लीनियर पार्क, सॉरी एक पार्क है जो नीचे डेवलप नहीं है, ब्राउन नहीं हुआ। और जो वन कनाल के प्लॉट्स हैं इस लेन पे फाइव और स्ट्रीट लेन फाइव और लेन सिक्स पे वो भी अभी तक ब्राउन नहीं हुए। ये तो होगी इस साइड की बात, मैं इस प्रॉक्सिमिटी का डिस्टेंस की बात कर रहा हूँ कि ये जो शुरू का पार्ट है सेक्टर के जहाँ साढ़े तीन सौ फीट रोड है सिलिकॉन वैली के साथ, ये भी नॉन डेवलप्ड है। अब बात करते हैं जी स्ट्रीट नंबर टू पे और थ्री पे। स्ट्रीट नंबर टू और थ्री की बात करें सेक्टर सी की, तो स्ट्रीट टू जो है वो पार्शली डेवलप्ड है, यानी कि अगर आप काउंट करना शुरू करें प्लॉट नंबर ये वन है, तकरीबन राउंड के शुरू के जो प्लॉट नंबर वन से लेके प्लॉट नंबर आप एंडिंग प्लॉट बनता है इसका थर्टी, तो प्लॉट नंबर वन से प्लॉट नंबर सिक्सटीन तक प्लॉट जो एरिया नॉन डेवलप्ड है ये वाला एरिया, और बाकी आगे एरिया जो उसकी ब्राउनिंग हो चुकी है। इसकी बैक साइड वाली स्ट्रीट की बात करें तो बैक साइड वाली स्ट्रीट पे भी कुछ इसी तरह से मामलात हैं कि स्ट्रीट थ्री पे भी सारे के सारे प्लॉट जो हैं वो अभी तक ब्राउन भी लैंड नहीं हुई, तो ये वाला एरिया नॉन डेवलप्ड ही है। अगर हम बात करें स्ट्रीट फोर पे, तो स्ट्रीट फोर पे प्लॉट नंबर वन से प्लॉट नंबर थर्टी एट बनते हैं। तमाम के तमाम प्लॉट जो हैं अभी तक नॉन डेवलप्ड हैं और इनकी अभी तक काम नहीं हुआ। नीचे यहाँ एक वाटर बॉडी भी है, I don't know यहाँ पे सोसाइटी लेटेस्ट भी प्लॉट तो शो कर रहे हैं मैप पे। अब इन प्लॉट पर जैसी बात है जब कंस्ट्रक्शन होगी तो लैंड ज़ाहिर सी बात है सॉफ्ट लैंड होगी, पता नहीं वहाँ पे कंस्ट्रक्शन कैसे होगी, कैसे पाइलिंग का खर्चा अच्छा खासा आएगा जिनके यहाँ पे प्लॉट एग्जिस्ट करते हैं। तो ये मैप पे प्लॉट अपने मार्क कर लें। अच्छा जी, इस तरफ आ जाते हैं बैक साइड पे, स्ट्रीट फोर फाइव सिक्स सारी की सारी स्ट्रीट जो हैं किसी भी जगह पर ब्राउनिंग नहीं, और लेन थ्री और लेन टू की बात करें और लेन वन की बात करें तो आपको किसी जगह पे ब्राउनिंग नज़र नहीं आती, माँ सिवाय लेन वन और लेन टू की, वो भी बनते हैं आपके प्लॉट नंबर नाइन से प्लॉट नहीं प्लॉट नंबर एट से प्लॉट नंबर ट्वेल्व तक। ये जो प्लॉट बनते हैं, ये जो एरिया बनता है, ये वाला एरिया ब्राउन हो चुका है। इस वाले एरिया को देख लें, ये जो मैं बॉक्स बना रहा हूँ ये ये जो बॉक्स बनता है ये एरिया सारा जो ब्राउन हो चुका है, बाकी एरिया नीचे ब्राउनिंग भी मुकम्मल नहीं हुई और नीचे आपको प्रॉपरली कुछ पार्ट यहाँ पे ब्राउन है, बट I don't know कि ये एक्चुअल ब्राउन है, ये जो फर्स्ट काश्त करने के लिए जो करते हैं वो ब्राउन है, बट लेट्स सी। हम देख लेते हैं कि इसकी एलिवेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से कि ये ब्लॉक एलिवेटेड है या नहीं है। तो सबसे पहले देखते हैं जी इस प्लॉट की ओवरऑल लैंड की आपकी रेशो। अब ये इसकी लैंड है सी ब्लॉक की, तो लैंड मोस्टली जो है पार्ट वो आई थिंक कुछ पार्ट लेवल्ड है, कुछ पार्ट जो वो हल्का लाइट सा ये स्लोप पे आता है, बाकी पार्ट जो तकरीबन सारे का सारा पार्ट अच्छी ज़मीन है इसकी, कोई ऐसा ज़मीन की डेफिशिएंसी नहीं है, माँ सिवाय इस पार्ट के जो सेंटर पार्ट बनता है, क्योंकि इस पार्ट में नीचे लेक है या वाटर बॉडी है, कोई भी वाटर बॉडी कह लें आप, तो यहाँ पे जब फिलिंग होगी तो ज़ाहिर सी बात है ये लैंड सॉफ्ट ही रहेगी, तो इसमें आपको पाइलिंग का एक्सपेंस जो है, जिन मेंबर्स के यहाँ प्लॉट हैं मोस्टली यहाँ पे प्लॉट नहीं होंगे क्योंकि ये सोसाइटी ने प्लॉट अपने विलास के लिए रिजर्व किए हुए हैं, इट सेल्फ विलास को कंस्ट्रक्ट करके जब यहाँ पे सेल किए जाएंगे तो जो कंस्ट्रक्शन खर्चा होगा वो सोसाइटी खुद बेयर करेगी, मेंबर्स पे वो खर्चा नहीं डाला जाएगा। तो ये होगा सेक्टर सी के ओवरऑल प्लॉटों का जिक्र कि सेक्टर में कौन से प्लॉट बनते हैं और किस तरह के प्लॉट ओवरऑल इसमें डिटेल से आ सकते हैं। So viewers this was it from today. अगर आपको कैपिटल स्मार्ट या Lahore Smart City में बुकिंग वाले कुछ मालूमात चाहिए तो दिए गए नंबर पर राब्ता करें। इसके अलावा हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें W W W dot Makaan solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।